So hello everyone guys, Har Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप सभी लोग अच्छे होकर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो गाइस, आज मैं आपके लिए रीडिंग लेके आ गई हूँ। Who is coming new versus old person, okay, कौन आ रहा है Aapki Zindagi mein इस टाइम पे। सो, यहाँ पे guys women holding a coin card है और अगर आपके नेम के इनिशियल्स ए से लेके एम के बीच में आते हैं तो आपके लिए फर्स्ट पाइल है और यहाँ पे है एक्शन कार्ड सेकंड पाइल के लिए। और अगर आपके नेम के इनिशियल्स है एन से लेके जेड के बीच में तो आपके लिए सेकंड पाइल है। कौन आपकी लाइफ में आ रहा है गाइस? सो आज हम इसी टॉपिक के ऊपर रीडिंग कर रहे हैं। सो रीडिंग स्टार्ट करने से पहले अगर आप न्यू हो चैनल पे सब्सक्राइब करके चैनल को बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर दो सो दैट आपको आने वाले सभी नोटिफिकेशंस मिलते रहें। अगर आपको पर्सनल रीडिंग लेनी है कोई भी क्वेश्चन के रिगार्डिंग आप ले सकते हो, मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो। ओके, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग ऊपर अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो, ठीक है। एंड ऑल्सो अगर आप इंस्टाग्राम पे नहीं हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में भी बोल सकते हो, तो मैं आपको नंबर प्रोवाइड कर दूंगी अपना, ठीक है। ऑल्सो गाइज अगर आप लोग कोई भी क्रिस्टल बाय करना चाहते हो, ठीक है, तो आप या अपना इशू बता देना कोई भी, अगर आपको इशू चल रहा है एविल आई से, जॉब के लिए, कंसंट्रेशन स्टडी में नहीं कर पा रहे हो, तो वो सभी चीज़ों के लिए, pregnancy, love, marriage, okay, career, so कोई भी क्वेश्चन है आपका उसके रिगार्डिंग मैं आपको रिकमेंड करूँगी क्रिस्टल, देन आप बाय कर सकते हो, ठीक है। टेन परसेंट सेल चल रही है दस जुलाई तक, आपकी विश है अगर आपको बाय करना है तो आप बाय कर सकते हो। सो स्टार्ट कर लेते हैं गाइज, जिन्होंने भी women holding a coin card को पिक किया है फर्स्ट कर लेते हैं आपके लिए। सो फर्स्ट पाइल गाइज, अगर आपने women holding a coin card को पिक किया है या आपके नेम के इनिशियल ए से लेके एम के बीच में आते हैं तो आपके लिए फर्स्ट पाइल है। तो गाइज यहाँ पे आपके लिए क्या आ रहा है, कौन आपकी लाइफ में आ रहा है इस टाइम पे, who is coming new versus old person, okay. सबसे पहले तो women holding a coin card आपको शो कर रहा है आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं फाइनेंशियल इश्यूज अगर चल रहे हैं गाइज वो आपके ख़त्म होते हुए दिखेंगे इस पर्सन के आने के बाद, ओके। एंड ये पर्सन आपके बिजनेस में पार्टनरशिप के रूप में भी आ सकते हैं, ठीक है। आपको फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा स्टेबल फील करवाएंगे ये पर्सन, आपको गिफ्ट्स दे सकते हैं, फाइनेंशियल सरप्राइजेज आपके लिए दे सकते हैं ये, ओके। एंड ऑल्सो आपके लिए गाइज इस पर्सन की, ये पर्सन गाइज आप जब आएंगे ना आपकी लाइफ में, आपकी इंट्यूशन भी हाई हो जाएगी उस टाइम, ठीक है। आप इंट्यूटिव बहुत ज़्यादा हो जाओगे तो आप समझ जाना कि ये पर्सन ही है। अगर ये पर्सन आ चुके हैं गाइज तो ऑफकोर्स ये Old Person ही हैं।
अगर ये पर्सन नहीं आए हैं तो गाइज़ अभी आएंगे और उसके बाद आपकी इंट्यूशन भी हाई होगी, आपकी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी भी लाइफ में आ जाएगी, फाइनेंशियली आप बहुत स्ट्रॉन्ग फील करना स्टार्ट कर दोगे उसके बाद। ओके, सो ये चीज़ें मुझे यहाँ पे दिख रही हैं। 42 नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है या फिर 6 नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। ओके, सो गाइज यहाँ से टैरो के थ्रू देख लेते हैं क्या एनर्जी। एंड गाइज ऑल्सो मैं आपको बता दूं, हमारे यहाँ पे, अ, आपको नहीं पता हो, कवाल कहते हैं ना, जैसे, अ, पीरों का कवालियाँ होती हैं ना, पंजाब में होती हैं, तो वो हमारे सब पास में ही मंदिर है, है ना, हमारे घर के बिल्कुल पास में मंदिर है। सो दैट्स द रीज़न ये आवाज़ आएगी आज, ठीक है। सो अब मैं क्या करूँ, है ना, अब रीडिंग तो करनी ही पड़ेगी। सो, थोड़ा सा वो अनाउंसमेंट्स कर रहे हैं कि हाँ, अ, आज है ये काम, ठीक है। सो दैट्स वाई, सो होता है ना, अनाउंसमेंट्स होती रहती हैं फिर, है ना। सो यहाँ पे guys 9 of pentacles card, wow, 10 of pentacles card. So कौन आ रहा है गाइज इस टाइम आपकी लाइफ में, new versus old person. Okay, दो कार्ड्स आ चुके हैं गाइज यहाँ पे है page of swords, 8 of swords. पहले दो कार्ड पेंटिकल्स के रूप में आए हैं एंड देन गाइज स्वॉर्ड्स के रूप में आए हैं दो cards. Wow wow, amazing, 4 of wands card है गाइज। आजकल ये कार्ड बहुत आ रहा है, आई थिंक आप बहुत सारे लोगों की शादी हो रही है या शादी फिक्स हो रही है। ओ my God, ace of pentacle is here guys. मैंने बोला जो वो हो रहा है यहाँ पे। बॉटम ऑफ है ए व्हील ऑफ फॉर्चून है यहाँ पे, मिडल एनर्जीज यहाँ पे है क्वीन ऑफ स्वॉर्ड्स। गाइज ये पर्सन जब भी आएंगे ना, अगर ये आ चुके हैं तो 100% ये सिचुएशंस आपके साथ हो रही होंगी। अगर नहीं आए हैं तो गाइज आने वाले समय में आ जाएंगे ये, या अगर हैं ये पर्सन अभी आपके साथ तो आप उसके अकॉर्डिंगली भी देख लेना, हाँ जिसके साथ आप हो वही है ये पर्सन। ओके, कोई न्यू नहीं आ रहा है। अब गाइज यहाँ पे आपके लिए सबसे पहले तो ये दिख रहा है, आप जब इस पर्सन को मिलोगे ना, आप स्टक एनर्जीज फील कर रहे होगे, स्टक होगे बहुत ज़्यादा, आपकी एनर्जीज बहुत स्टक होंगी, एक किसी चीज़ में फंसे हुए होंगे, है ना। सो ये चीज़ें आपके लिए दिख रही हैं। And also 8 of swords आपको शो कर रहा है कि हाँ आप बहुत स्टक हो गए उस टाइम, आ, बिल्कुल आपको रास्ता नहीं पता चल रहा होगा, राहु की महादशा हो सकती है आपकी उस टाइम चल रही हो कि आपका माइंड बिल्कुल काम ही ना करे, है ना, कन्फ्यूज़न में रहो हर टाइम। सो ये हो सकता है। एंड ऑल्सो यहाँ पे गाइज ये पर्सन जब भी आएंगे ना तो ये आपकी लाइफ में फाइनेंशियली स्टेबिलिटी लेके आ रहे हैं, ठीक है। मतलब ऐसा हो सकता है कि पहले आपकी लाइफ में money इश्यूज नहीं थे, बट हाँ फैमिली वाइज नहीं थे, बट हाँ आप खुद अर्न कुछ नहीं कर रहे थे, बट जब ये पर्सन आएंगे ना तो तब आपकी इनकम इंक्रीज होगी, सैलरी मीन्स आपको मिलने लग जाएगी, कहीं ना कहीं आप काम करने लग जाओगे उस टाइम। एंड यहाँ पे इस पर्सन से ही आपकी शादी होगी फ्यूचर में, ये लिख के ले लो, ठीक है। पता नहीं क्यों मतलब मेरे मन में आ रहा है यही पर्सन से आपकी शादी होगी, ठीक है। एंड ये बहुत पर्सन अबंडेंट फैमिली से है, इंडिपेंडेंट होंगे ये पर्सन, ओके, जो भी है ये पर्सन। एंड आप भी इंडिपेंडेंट हो जाओगे इस पर्सन के आने के बाद, ठीक है। सो ये एनर्जीज मुझे दिख रही हैं। अनएक्सपेक्टेड money फ्लो आपकी तरफ आता हुआ आपको दिखेगा, अनएक्सपेक्टेड money आपकी तरफ आएगी, ठीक है, इस पर्सन के आने के बाद। एंड ये पर्सन आपको चेक करेंगे हर टाइम आप क्या कर रहे हो क्या नहीं, मतलब आपके ऊपर इन, इस पर्सन की आंखें रहेंगी, ठीक है। ये लॉयल दिख रहे हैं मुझे, बिल्कुल आ, ऐसा नहीं दिख रहा है लॉयल नहीं है, नो, बहुत ईमानदार रहेंगे, ऑनेस्ट रहेंगे आपके लिए ये पर्सन, ओके। बहुत अच्छी एनर्जीज इस पर्सन की दिख रही हैं। खुद भी इंडिपेंडेंट होंगे, आपको भी इंडिपेंडेंट करवाएंगे। अच्छी फैमिली से ये भी हो सकता है या आप अच्छी फैमिली से हो सकते हो, ठीक है। marriage यहाँ पे दिख रही है। ये पर्सन आपकी एनर्जीज को बैलेंस कर देंगे आके, दैट्स वाई ऐसी एनर्जीज दिख रही हैं मुझे, ओके, बैलेंस कर देंगे आपको आकर। एंड यहाँ पे क्वीन ऑफ स्वॉर्ड्स, आप बहुत ब्लंट हो गाइज, मतलब आप जो मन में आता है वो बोल देते हो, बिल्कुल आप, आप थोड़े ईगोइस्टिक हो, ठीक है, गर्ल हो चाहे बॉय हो, बट आप थोड़े ईगोइस्टिक हो। फेमिनाइन एनर्जीज हैं आपके अंदर एंड ऑल्सो आप बहुत इंट्यूटिव हो। एंड यस, मैंने जैसे बोला ही, आप इस पर्सन के आने के बाद भी इंट्यूटिव हो सकते हो। कुछ लोग होते हैं कि उनकी एनर्जीज के आ-, से आते ही आपके भाग खुल जाते हैं ना, भाग आपके लक ओपन हो जाता है, लक के दरवाजे खुल जाते हैं। सो वही ये पर्सन करने वाले हैं आपकी लाइफ में आके। एंड ये पर्सन आपके दिमाग के ऊपर जो भी बादल छाए हुए थे वो बिल्कुल नीचे आ जाएंगे, ठीक है। आप फुल अपने माइंड का यूज़ करना स्टार्ट कर दोगे एंड ऑल्सो स्टक फीलिंग से बाहर निकल आओगे। एंड ऑल्सो गाइज आप थोड़े से, मुझे ऐसा भी दिख रहा है, स्ट्रेट फॉरवर्डली बात करने लग जाओगे, ज-, मतलब आप ऐसे हो भी सकते हो अभी से ही, मतलब जो मन में है बोल देते हो बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्डली, है ना, मतलब चाहे गाली गलौज है वो भी यहाँ पे दिख रही है। And wheel of fortune guys ये शो करता है कहीं ना कहीं आप यहाँ पे डेस्टिनी की तरफ से ही मिलवाए गए हो, कहीं ना कहीं आप दोनों के कर्मास एक दूसरे के साथ जुड़े हैं, कहीं ना कहीं दोनों के ही एक दूसरे के साथ लक भी जुड़ा हुआ है, लक दोनों का ही जुड़ा हुआ है, यहाँ पे ये भी एनर्जीज हैं। एंड यूनिवर्स की तरफ से ये पर्सन आपके लिए एज अ ब्लेसिंग के रूप में ही आने वाले हैं। और ये पर्सन मुझे दिख रहा है, अ, अगर तो आप इस पर्सन को मिल चुके हो गाइज आप देख लीजिए, बट यहाँ पे मुझे कहीं ना कहीं New/Old Person की एनर्जीज दिख रही हैं कि फ्यूचर में कोई New/Old Person ही आपकी लाइफ में आएंगे और ये, ये सब चीज़ें आपकी लाइफ में लेके आएंगे, ठीक है। सो आपके लिए राशियाँ बताऊँ तो टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन और जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस इंपॉर्टेंट हो सकती है। सो गाइज यहाँ से देख लीजिए क्या एनर्जीज आ रही हैं आपके लिए और, ओके।
ओके, कौन आ रहा है आपकी लाइफ में? सो, यहाँ मुझे तो दिख रहा है कि यस कोई न्यू पर्सन ही आ रहा है, बट यहाँ पे कुछ लोगों के लिए, मतलब जो जिन लोगों से ये पर्सन मिल चुके हैं उन लोगों के लिए तो फिर ओल्ड ही हैं, ठीक है, मतलब जिनके साथ आप अभी हो वही हैं ये पर्सन। सो, यहाँ पे गॉडेसेस ऑफ द मून की एनर्जीज हैं। ओके, सबसे पहले तो ये पर्सन फेमस भी हो सकते हैं गाइज, नेम फेमस पर्सन के पास हो सकता है, अपने आसपास के इलाके से, लाइक कॉलेज स्कूल जहाँ भी स्टडी वगैरह किए हैं वहाँ पे इनका ये फेमस होंगे, ठीक है, वहाँ पे मतलब अपने टाइम पे। सो, यहाँ पे फर्स्ट चक्रा आर्केंजल माइकल हैं, तो ऑफ कोर्स ये पर्सन का जो फर्स्ट चक्रा है वो बहुत ओपन रहेगा, सेंशुअल एंड सेक्सुअल पावर्स बहुत ज़्यादा हाई रहेंगे इस पर्सन की, एंड ऑल्सो ये पर्सन फाइनेंशियली भी बहुत स्टेबल रहेगा जैसे मैंने बताया ही है। और इस पर्सन का बैलेंस होगा बेस चक्रा, ठीक है, मतलब जो जिसको हम कहते हैं फर्स्ट चक्रा, रूट चक्रा कहते हैं जिसको हम, है ना। सो तीन नेम है इसके। सो, यहाँ पे आपके लिए सेकंड चक्रा भी आया है। सो फर्स्ट के बाद ही सेकंड आ गया है, तो मतलब तो यही है कि इनके बैलेंस हैं ये चक्रास, ये थोड़े से इनकी जो एनर्जीज है ना वो बैलेंस होंगी, बट हाँ ये इमोशनली बहुत स्टेबल होंगे अपनी लाइफ में, स्टेबिलिटी होगी इनकी लाइफ में। ओके, सो यहाँ पे गाइज इनका जो इमोशंस हैं, जो फीलिंग्स हैं वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, स्ट्रेंथ है इनके अंदर। मीन्स ये अपने इमोशंस बहुत जल्दी नहीं शो करते हैं किसी को, मतलब इजीली शो नहीं करते हैं ये person. Okay, and yes hundred percent guys आपकी लाइफ में जब ये आएंगे आपकी लाइफ में फाइनेंशियल अबंडेंस आपको देखने को मिलने वाली है। जब आपकी शादी होगी ना गाइस, उसके बाद आप सोचो ही मत पैसे के बारे में। आपकी लाइफ मतलब जितना सोचोगे उतना आएगा, मतलब जितना आप सोच सकते हो ना उतना पैसा आपके पास होने वाला है। अगर आप चाहते हो आपको मिलीनियर, बिलीनियर, ठीक है, ट्रिलियनियर बनना है तो यस उतना भी सोच सकते हो। सोचने में क्या ही है, क्या भगवान के लिए कुछ इम्पॉसिबल नहीं है, है ना। सोचो गाइस जितना सोचना है, एकदम से क्या अब तक क्या ही हो जाए, है ना। सो कॉर्नोकोपिया है, यस आपके पास कभी कोई चीज़ की कमी नहीं होने वाली अपने घर पे, ठीक है। And man holding a heart card है यहाँ पे। ये पर्सन बहुत इमोशनल होंगे, बहुत लविंग केयरिंग होंगे अंदर से, ठीक है। बाहर से थोड़े इगोइस्टिक दिख सकते हैं आपको, फ्लर्टी भी होंगे, बट हाँ आपको शो नहीं करेंगे, बहुत कम शो करने वाले हैं, या फिर बहुत ज़्यादा ही शो करेंगे, मतलब बिल्कुल ही आपके ऊपर डिपेंडेंट रहेंगे, ठीक है। दोनों में से कोई भी चीज़ हो सकती है, या तो इनका कंट्रोल होगा अपनी फीलिंग्स के ऊपर, या फिर ये बहुत ज़्यादा आपके ऊपर ही इंडिपेंडेंट हो जाएंगे, डिपेंडेंट हो जाएंगे, ठीक है।
आप गाइस जिसके बारे में सोच रहे हो ना अभी इस टाइम, ये वही पर्सन है। अगर आप किसी, आपका कोई बीएफ है तो वही ये पर्सन हो सकते हैं, ओके। अगर वो टॉक्सिक है फिर नहीं, मैं कह रही हूँ टॉक्सिसिटी यहाँ पे नहीं दिख रही है बिल्कुल भी। बहुत पॉजिटिव पर्सन दिख रहे हैं, बहुत लविंग है ये पर्सन, ओके। एंड कहीं ना कहीं बहुत चेंज लेके आने वाले हैं ये पर्सन। अभी आप किसी के बारे में अगर सोच रहे हो तो यस पॉजिटिव पर्सन है ये, ओके, आपके लिए। यहाँ से क्या एनर्जीज आ रही हैं गाइस आपके लिए, क्या देख लेते हैं हम, क्या एनर्जीज हैं यहाँ पे आपके लिए। Okay, loved one in heaven की एनर्जीज हैं। Thank you loved one in heaven for drawing close at this time. So वो आपको अपना आशीर्वाद देते हुए दिख रहे हैं गाइस। जब भी ये पर्सन आएंगे आपका, आपको एक तरह से आशीर्वाद होगा उनका ये, ओके, मतलब एक तरह से एक गिफ्ट है आप उनकी तरफ से आपके लिए। सो द इनर वॉइस है। सो आपको कहा जाए थैंक्स कहिए अपने एंजल्स को कि वो आपको गाइड कर रहे हैं आपके इनर वॉइस के थ्रू आपको, ओके। एंड यस हंड्रेड परसेंट मैंने कहा बैलेंस क्रिएट करेंगे आपकी लाइफ में ये पर्सन आकर, और वो ये करेंगे, ठीक है। अगर आपकी एनर्जीज इम्बैलेंस्ड है ना तो ये बैलेंस कर देंगे आपको, ठीक है। आपके येन और यांग, मैस्कुलाइन और फेमिनाइन एनर्जीज में बैलेंस क्रिएट कर देंगे ये आपकी लाइफ में आके। एंड यहाँ पे है आपके लिए साइन फ्रॉम हेवन। वाओ, वही चीज़ कि एंजल्स आपकी हेल्प कर रहे हैं, गाइड कर रहे हैं कि ये पर्सन यही है। एक आपको साइंस भी मिल सकते हैं हेवन की तरफ से। अ, आपको कहा जा रहा है thank you for heaven, thank you heaven for sending me reminder of your presence. So guys आपको थैंक्स भी कहना है, ठीक है, कि हाँ आप उन्हें, मतलब वो आपको ना, मतलब ऐसा हो सकता है गाइड कर रहे हैं तो ऑफकोर्स आपको थैंक्स कहना है ये चीज़ों के लिए। आई डोंट नो वाई मैं कंफ्यूज हो रही हूँ आपकी रीडिंग में, शायद आप भी इस टाइम कंफ्यूज हो कुछ चीज़ों में, ठीक है। जो मैं बोलना चाह रही हूँ ना गाइज वो मैं बोल नहीं पा रही हूँ। शायद ऐसा हो सकता है आप किसी को आई लव यू कहना चाहते हो या कोई आपको आई लव यू कहना चाहता है बट आप कह नहीं पा रहे हो या वो भी आपको नहीं कह पा रहे हैं। सो, आपको हेवन के साइंस के ऊपर बिलीव करना है। अगर आपको बहुत सारे एंजल नंबर्स दिखते हैं तो उस टाइम उस चीज़ को सर्च करो कि इसका लव में मीनिंग क्या है, इसका career में मीनिंग क्या है, ओके। सो यू गूगल पे आप इजीली सर्च कर सकते हो। एनीवेज अगर आपको रीडिंग चाहिए होगी एंजल नंबर्स पे तो वो आप टैरो के थ्रू भी करवा सकते हो मुझसे। तो यहाँ पे गाइज अनकंडीशनल लव है, सो डिवाइन मदर है यहाँ पे, डिवाइन है यहाँ पे, ओके। सीधा आपके लिए भगवान ही आ चुके हैं यहाँ पे, जिसको हम धरती माँ कहते हैं या अपनी हमारी माता कहते हैं। जैसे भगवान, भगवान शिव की पार्वती माँ है तो ऑफकोर्स भगवान शिव को गॉड फादर कहा जाता है ना, मतलब हमारे डिवाइन फादर माना जाता है, और माँ पार्वती को हमारी, आ, डिवाइन मदर माना जाता है, okay. So of course thank you करिए उनको कि वो आपकी हेल्प कर रहे हैं।
कि आप गिव और रिसीव बैलेंस में कर पाओ प्यार को, ठीक है। जितना आप डिजर्व कर रहे हो उतना आप ले भी पाओ और उतना आप दे भी पाओ, सेंड भी कर पाओ, ठीक है, उतना love. सो यहाँ पे पीसफुल वॉरियर की एनर्जीज हैं। सो आर्कएंजल एरियल आए हैं यहाँ पे। So thank you Ariel for helping me stand my ground with peace. So आपको बोला जा रहा है thanks कहिए आर्कएंजल एरियल को कि वो आपकी हेल्प कर रहे हैं कि आप अपना स्टैंड ले पाओ बहुत ज़्यादा पीस के साथ, शांति के साथ, ठीक है। ये एनर्जीज आपके लिए यहाँ पे आ रही हैं। बाकी अभी मैं आपके लिए देख लेती हूँ ये पर्सन कब तक आपकी लाइफ में आने वाले हैं। बाकी यहाँ पे बहुत पॉजिटिव रीडिंग आई है आपके लिए, बिल्कुल नेगेटिव नहीं है। डेस्टिनी ही आप दोनों को मिलवाने वाली है, ठीक है। आप सोच भी नहीं पाओगे कि कब ये पर्सन आ गई आपकी लाइफ में, ठीक है। आपको टाइम ही नहीं मिलने वाला है कि हाँ अब आएंगे अब आएंगे। आप सोचोगे जितना तब नहीं आएंगे। जब आप सोचोगे कि हाँ, सोचोगे ही नहीं, मतलब आपका ध्यान ही कहीं और होगा अपने career के ऊपर, अपनी लाइफ के ऊपर, तभी ये पर्सन आने वाले हैं। या आपके पास उस टाइम बहुत सारी ऑप्शंस होने वाले हैं, तभी ये पर्सन आने वाले हैं। ओके सो गाइस कब तक आएंगे? एक कार्ड आ चुका है आपके लिए। यहाँ पे है आपके लिए सन ऑफ कप्स कार्ड की energies, means knight of cups. Okay so यहाँ पे आपके लिए और क्या है? किंग ऑफ पेंटिकल्स। ओके, एक और कार्ड है आपके लिए eight of pentacles. Okay so तीन कार्ड आ चुके हैं खुद ब खुद आपके लिए। बॉटम ऑफ डेक आपको दिखाऊंगा इस टू ऑफ कप्स कार्ड की एनर्जीज हैं। ओके सो ये पर्सन के साथ आपका love बहुत ज़्यादा, आपके career में बहुत ज़्यादा आपके साथ रहने वाले हैं। career सुन रहा है यहाँ पे because eight of pentacles, king of pentacles हैं। ये पर्सन आठवें महीने में आपकी लाइफ में आ सकते हैं। एट्थ मंथ आपके लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है, या फिर सेकेंड मंथ में नेक्स्ट ईयर, या फिर अभी दो महीने और पड़े हैं या दो साल पड़े हैं अगर आपकी एज छोटी है, ठीक है। सो दो साल लग सकते हैं इनको, आठ साल भी लग सकते हैं अगर आप अभी चौदह पंद्रह साल के ही हो ना, तो अभी थोड़ी वो आ जाएंगे। तो ऑफकोर्स छः आठ साल लगा के चलो कि कितने हो गए, इक्कीस बाईस साल की एज में आएंगे फिर वो। तो अगर आप हो चौबीस पच्चीस साल की एज के है ना, तो नेक्स्ट एट मंथ्स में, टू मंथ्स में, या फिर अभी से आठ महीने, नौ महीने, या फिर अभी से जो आठवां महीना आ रहा है वो, या अगले साल दूसरा महीना जो आ रहा है वो, ठीक है। ये आपके लिए मंथ्स इंपॉर्टेंट होने वाले, ये टाइमिंग्स आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाली है। एंड हंड्रेड परसेंट आप एक क्वीन हो तो ये पर्सन एक किंग होने वाले हैं, ठीक है, या फिर वाइस वर्सा गाइज एनर्जीज। और ये पर्सन स्लो ही आएंगे, तेज़ी से नहीं आते हुए मुझे ये दिख रहे हैं। स्लो स्पीड में ये पर्सन आपकी तरफ बढ़ते हुए दिख रहे हैं मुझे, एंड स्लोली स्लोली ये आपकी तरफ आएंगे। एकदम से आपको कमिटमेंट भी नहीं देने वाले ये पर्सन, ना ही आप डिजर्व, मतलब आप सोचना मत कि हाँ मैं डिज़र्व करती हूँ, मुझे दो दो दो, नो। जब डिवाइन टाइमिंग आएगी तभी ये पर्सन आपको देंगे, अगर इनको देनी होगी मतलब आपको कमिटमेंट, ठीक है।
सो, अगर आप मांगोगे तब नहीं दे सकते ये, because होता है ना कि कई बार डिवाइन टाइमिंग ही रोल प्ले करती है शादी वगैरह के लिए। ऑफ कोर्स marriage के ऊपर तो डेस्टिनी का ही हाथ होता है। अगर आप सोचोगे कि नहीं हमारी लिखी होती है, नहीं, अगर आपका बिहेवियर दोनों का कैसा है वो आप सोच सकते हो, ऐसे हम एक दूसरे कैसे बिहेव करेंगे उसको आप चेंज कर सकते हो, बट डेस्टिनी में जो लिखी शादी को चेंज नहीं कर सकते। ओके, एंड हैप्पी फैमिली होने वाली है आफ्टर marriage, ओके आपकी, तो ये भी मैंने आपको बता दिया। एनीवेज गाइस, अगर, अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो so like this reading, subscribe to this channel, bell icon को दबा देना, ऑल पे सेट कर देना। अभी के लिए इतना ही। हर हर महादेव, राधे राधे। और जिन्होंने भी रीडिंग्स बुक करवाई हैं so thank you so much guys. अभी के लिए इतना ही, bye guys. So hello everyone guys, Har Har Mahadev, Radhe Radhe. कैसे हो आप सभी लोग गाइस? I hope आप सभी लोग अच्छे होकर अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे होगे। सो, आज मैं आपके लिए रीडिंग लेके आ गई हूँ, who is coming new versus old person. Okay, so कौन आ रहे हैं आपकी लाइफ में इस टाइम, कोई पुराना या नया बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड कौन आ रहा है यहाँ पे, आज हम इसी टॉपिक के ऊपर रीडिंग कर रहे हैं। सो, यहाँ पे गाइज एन से लेके जेड के बीच में अगर आपके नेम के इनिशियल्स थे तो ऑफ कोर्स आपके लिए सेकंड पाइल थी। तो स्टार्ट कर लेते हैं आपकी रीडिंग को। एंड ऑल्सो गाइज सेल्स चल रही है, है ना, क्रिस्टल्स के ऊपर टेन परसेंट सेल है टेंथ ऑफ जुलाई तक। If you want to buy any type of crystal bracelet, ring, pendant, तो आप वो ले सकते हो। ओके, एंड सेकेंड आईडी को सब फॉलो कर लो, ठीक है, इंस्टाग्राम पे जाके, बिकॉज मुझे ऐसा लगता है कि हाँ उसको हमें बैकअप के लिए एक और अकाउंट रखना चाहिए ना, क्रिस्टल का तो है बट हाँ उसको भी आप फॉलो कर लेना, ठीक है। सो एनीवेज गाइस, वो मेरे, फॉलोइंग लिस्ट में होगा, people hash tarot crystal name है उस आईडी का, ठीक है। सो यहाँ पे एक्शन कार्ड है, ओके, आपके लिए। सो, मुझे ऐसा लग रहा है कि यस आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं आपको एक्शन लेने की ज़रूरत है। आपको कहीं ना कहीं अपनी लाइफ में ये जो भी पर्सन आएँगे या तो आपको जानते हैं, Old Person है, ओके, तो ऑफ कोर्स ये एक्शन लेंगे, रिकन्सिलेशन होगा आपके और आपके पार्टनर के बीच में जब भी आप दोनों मिलोगे। सो, यहाँ पे ग्रोथ बहुत लेके आ रहे हैं आपकी लाइफ में, ये पर्सन ऐसे ही नहीं आ रहे, मतलब आपकी लाइफ में ग्रो करोगे आप अपनी लाइफ में, ठीक है, जब भी इस पर्सन से मिलोगे आप। सेवनटीन नंबर आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है, ऑल्सो एट नंबर। एंड आपकी एनर्जीज अगर इम्बैलेंस थी तो वो बैलेंस्ड हो जाएँगी, आपकी येन और यांग एनर्जीज, है ना। सो ऑफ कोर्स आपकी मैस्कुलाइन और फेमिनाइन एनर्जीज, अगर आप ज़्यादातर फेमिनाइन एनर्जीज में रहते हैं तो डेफिनेटली आपको मैस्कुलाइन एनर्जीज भी फील करने का मौका मिलेगा इस टाइम पे। एंड ये एनर्जीज हैं गाइस आपके लिए यहाँ पे ऑरिकल्स के थ्रू। सो गाइज यहाँ टैरो के थ्रू देख लेते हैं आपके लिए क्या एनर्जीज आ रही हैं। ओके, Okay so guys also reading को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को दबा के ऑल पे सेट कर देना। एंड ऑल्सो पर्सनल रीडिंग अगर आपको लेनी होगी तो आपको मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करना पड़ेगा, या अगर आप इंस्टाग्राम पे हो ही नहीं तो कमेंट सेक्शन में भी बोल सकते हो, मैं आपको नंबर प्रोवाइड कर दूंगी। ओके एंड ऑल्सो गाइज यहाँ पे आपके लिए डेथ कार्ड आया है सबसे पहले। ओके, कौन आ रहे हैं Aapki Zindagi mein इस टाइम पे? Who is coming new versus old? So eight of pentacles की एनर्जीज हैं यहाँ पे, ग्रेट। यहाँ पे आपके लिए टेम्परेंस की energies. Okay and guys also July month की प्रेडिक्शंस मैंने डाल दी हैं, फुल जोड़े ऑल जोडिएक साइंस। ओके सो वो अलग अलग जोडिएक साइंस आप रीडिंग्स चेकआउट कर सकते हो अपने सन मून राइजिंग और नॉर्थ नोड के अकॉर्डिंगली। सो, यहाँ पे डेथ कार्ड है, एट ऑफ पेंटिकल्स है, क्वीन ऑफ स्वॉर्ड्स है, नाइट ऑफ वॉन्ड्स है, यहाँ पे थ्री ऑफ स्वॉर्ड्स कार्ड की एनर्जीज आई हैं। Okay bottom of deck nine of cups card की एनर्जीज है, middle middle of the deck guys वैसे सेवन ऑफ कप्स था बट हाँ पेज ऑफ कप्स भी आना चाहता है। सो, ये पर्सन गाइज अभी कैसे कह सकते हैं अपने ग्रोथ के फेस में हैं, या ये पर्सन ग्रो होंगे आपके साथ जब ये आपकी लाइफ में आएंगे ना, ये पर्सन की ग्रोथ होने वाली है। बिकॉज मुझे पेज ऑफ कप्स दिखा तो ऑफकोर्स इनकी तरफ से ही ऑफर आपको मिलेगी, ऐसा नहीं है कि आप इनको ऑफर दोगे, नो, ये पर्सन ही आपको ऑफर देने आएंगे, चाहे ये गर्ल है चाहे बॉय है, इनकी तरफ से ही मैसेज होगा आपको। बाकी ज़्यादातर बॉयज़ ही देखे जाते हैं बट हाँ गर्ल भी दे सकती है आपको, ठीक है, प्रपोजल अगर आप बॉय हो तो। यहाँ पे आपकी ये पर्सन बहुत हार्ड वर्किंग होंगे, ये जो भी पर्सन है ओके आपकी तरफ आना चाहते हैं, ये बहुत हार्ड वर्किंग पर्सनैलिटी है इनकी। इनके पास ऑप्शंस की कमी नहीं है गाइज, इनके पास कोई भी इशू नहीं है ऑप्शंस का कि हाँ आ, इनके पास कोई आ नहीं रहा है या इनके पास कोई ऑप्शन नहीं है, नो, ये पर्सन आपके साथ आना चाहते हैं। आप थोड़े ब्लंट हो, थोड़ा सा आप ह, इनको ये डर भी लग रहा है, ये आना तो चाहते हैं आप, आपकी लाइफ में बट ये डर रहे हैं कि आप इनको अपनाओगे फिर से। आई थिंक ये Old Person है बिकॉज यहाँ पे डेथ है, यहाँ पे थ्री ऑफ स्वॉर्ड्स है, टेम्परेंस है, यहाँ पे पेशेंस रखना पड़ा है आपको, है ना, इस पर्सन के लिए। बहुत टाइम हो गया, आठ साल भी दिख रहे हैं मुझे, सात साल, आठ साल, नौ साल की एनर्जीज यहाँ पे दिख रही हैं मुझे, थ्री इयर्स भी हो सकता है। सो, ये पर्सन वापस आना चाहते हैं आपकी लाइफ में। डेथ है, ट्रांसफॉर्मेशन, चेंज हुए हैं ये पर्सन। ओके, चेंज कर रहे थे ये पर्सन अपनी लाइफ में, काम कर रहे थे अपनी लाइफ के ऊपर, ठीक है, अपनी लाइफ में आगे बढ़ने के लिए, अपने career को बढ़ाने के लिए, सो that आपको ये कमिटमेंट दे पाए, है ना, अच्छे से। तो इसलिए ये पर्सन आपकी तरफ अब आना चाहते हैं। सो इट्स ऑन यू कि आपको इनको चूज़ करना है या नहीं, बट इस पर्सन ने आपको बहुत हर्ट किया है या आपने गाइज ये सब चीज़ें की हैं, हार्ट ब्रोकन की एनर्जीज है, आप जाना चाहते हो किसी की लाइफ में। सो, मैं यहाँ पे वाइसा वर्सा एनर्जीज भी बोल देती हूँ, ओके, सो उसके अकॉर्डिंगली भी आप देखा करो।
सो, आप थोड़े से गाइस स्ट्रेट फॉरवर्ड बात करने वाले मुझे दिख रहे हो, ठीक है। आप थोड़े ब्लंट हो, मतलब आपको ये है कि हाँ जो है सो है, चाहे वो गुस्सा आ जाए किसी को, चाहे वो अच्छा ना लगे, बुरा लगे किसी को बात का आपकी, तो आपको कोई इशू नहीं है, मुझे यही दिख रहा है ओके यहाँ पे। एंड एंड गाइज ये पर्सन आपकी विश फुलफिलमेंट है, ठीक है। आपने इनके लिए विश किया है, आपने इनको अपने लाइफ में अट्रैक्ट करने की कोशिश की है, I feel it's okay. ये पर्सन को आपने अट्रैक्ट करना चाहा है, ये मुझे दिख रहा है ओके। आपकी विश थी तो तभी ये पर्सन चाहे स्लो स्पीड में आए हैं, बट आपकी लाइफ में ये पर्सन आए हैं ओके। सो यहाँ पे ये पर्सन और आपका गाइस थर्ड आई चक्र ओपन करवाया गया है यूनिवर्स की तरफ से कि आप दोनों टेलीपैथिकली एक दूस-, एक दूसरे के साथ कनेक्शन फील कर पाओ। आप दोनों का हार्ट चक्र ओपन किया गया है सो that एक दूसरे के लिए फीलिंग्स फिर से आप दोनों के अंदर आ पाएँ। आप दोनों की लाइफ में ही career को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिलवाई गई है सो that पहले आप अपने career के ऊपर फोकस कर पाओ, then after that reconciliation and then after that आपके लिए marriage या प्रपोजल, ये सब चीज़ें आपको देखने को मिलने वाली हैं ओके। सो ये सब चीज़ें गाइस आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। ये पर्सन आपकी तरफ आ रहे हैं, ये Old Person मुझे दिख रहे हैं ज़्यादातर। आपके लिए स्कॉर्पियो और सेजिटेरियस साइन ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। ऑल्सो यहाँ पे टॉरस वर्गो कैप्रिकॉन भी है, जेमिनाई लिब्रा एक्वेरियस भी है, एरीज लियो सेजिटेरियस भी है और कैंसर स्कॉर्पियो पाइसेस भी है। सो सभी चीज़ें यहाँ पे, सभी एलिमेंट्स यहाँ पे बैठे हैं। So it's on you now कि हाँ आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है। या तो आपके स्कॉर्पियो और सेजिटेरियस आपके सन मून राइजिंग और नॉर्थ नोड में आता होगा, या आपके पार्टनर जो भी आपकी तरफ आ रहे हैं उनके आता होगा, ठीक है। सो ये एनर्जीज थी गाइज आपके लिए टैरो के थ्रू ओके। सो यहाँ से देख लेते हैं आपके लिए क्या एनर्जी है। ये पर्सन की तरफ से ही गाइज आपको ऑफर आएगा, प्रपोजल आएगा और ये पर्सन बहुत ज़्यादा ओवर पैशनेट होने वाले हैं आपके लिए okay. Okay, first chakra archangel Michael की एनर्जीज है। सो डेफिनेटली आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं गाइज, अ, इस पर्सन का बेस चक्रा ओपन है या आपका बेस चक्रा ओपन है, ठीक है। सेंशुअल एंड सेक्सुअल पावर्स बहुत ज़्यादा है यहाँ पे। फाइनेंसेस के ऊपर बहुत ज़्यादा, अ, फोकस कर रहे हैं ये आपके पार्टनर या फिर आप, ओके। एंड ऑल्सो यहाँ पे है रेस्ट एंड रिजुविनेशन, थोड़ा सा रिफ्रेशमेंट के लिए बोला जा रहा है गाइज, रेस्ट करने के लिए बोला जा रहा है आपको, ठीक है। रेजुविनेट करने के लिए बोला जा रहा है, या फिर जब तक आप दोनों अलग थे तो तब तक आप दोनों ने ही रेस्ट और रिजुविनेशन फील किया है। आपको यूनिवर्स ने ये स्पेस प्रोवाइड की थी, नहीं तो आप स्पेस नहीं दे रहे थे एक दूसरे को। That's the reason also okay. And yes, attachment, कहीं ना कहीं आपकी भी अटैचमेंट्स रही हैं पास से, तभी ये पर्सन वापस आना चाहते हैं एक्स ओके आपके। सो ये चीज़ें मुझे दिख रही हैं, मीन्स आपके Old Person.
आपने चाहे उनके लिए मखौटा धारण कर लिया था, मुझे ये सुन रहा है कि आपने मखौटा धारण किया था अपने मुंह पे कि यस मैं इसको अलग करूँगी, अपने से दूर रखूँगी, बट अंदर ही अंदर अटैचमेंट थी, ठीक है, लाइक जंजीर से अटैच थे आप उसके साथ, ठीक है, पास्ट के साथ अपने। सो एंग्जाइटी है कहीं ना कहीं, अब आप डर भी रहे हो कि क्यों आ रहे हैं वो पर्सन शायद, या फिर एंग्जाइटी थी कि हाँ अगर वो ना आए तो कैसे होगा, अगर वो ऐसे वैसे जो भी होता है, आ, आपकी एनर्जीज है ना, वो आप कैसे फील कर रहे हो आप किसी पर्सन के अलग होने से या आपके एक्स के वापस आने से। So it's on you now. And यहाँ पे विक्ट्री है, कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लग रहा है कुछ लोग तो अपने एक्स को ही वापस चाहते हैं यहाँ पे और उनको विक्ट्री मिलने वाली है। ओके एंड गाइज ये रीडिंग जनरल होती है, सो सबसे तो मैच होगी नहीं, जनरल रीडिंग है, so keep an open mind. आप अगर आपको पर्सनल रीडिंग लेनी है तो ऑफकोर्स आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है या फिर टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर। ओके एंड या फिर ऐसा हो सकता है कि आप रेस्ट एंड रिजुविनेट कर रहे हो, थोड़े एंग्जाइटी फील कर रहे हो पास्ट की बातें याद कर करके, हाँ अब आपको नहीं चाहिए अपने एक्स, तो ये भी एनर्जीज हो सकती है। कार्ड्स बहुत कुछ रीड सक, कर सकते हैं, ठीक है। ऑपोजिट रीडिंग भी यहाँ पे मैं रीड कर सकती हूँ अगर मैं रीड करना चाहूँ, बट मुझे जो फील हुआ मैंने वो बोला। ओके पहले सो, यहाँ पे garden and the gate energies हैं। ओके सो आपके लिए ये है कि आपकी लाइफ में कहीं ना कहीं डोर्स ओपन हो रहे हैं, यूनिवर्स से डिवाइन के डोर्स ओपन किए जा रहे हैं यहाँ पे। ओके एंड एंजल्स आपके साथ हैं, angels stands close. And yes आपके लिए ये भी है कि आपकी लाइफ में चेंज आया, ट्रांसफॉर्मेशन आपको देखने को मिलने वाले हैं जब भी आपको बटरफ्लाइज दिखेगी। ओके सो ये एनर्जीज यहाँ पे आपके लिए हैं। Thirty five number, nineteen, five, ten, one, nine, eighteen, twenty eight, thirty या फिर थ्री या फिर एट नंबर, ये नंबर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। टेन टेन नंबर आपको बहुत ज़्यादा दिख सकता है। ओके सो यहाँ से देख लेते हैं आपके लिए क्या एनर्जी। सीधे पहले ही कार्ड गाइज आपके लिए बैलेंस का आया है। सो, मैंने आपको सबसे पहले बैलेंस क्रिएट करने के लिए ही बोला था, तो वही यहाँ पे। So thank you angels for bringing my life into balance. So guys आपकी लाइफ को बैलेंस में लेके आया जाएगा जब भी ये पर्सन आएंगे। ओके उसके बाद एंड यहाँ पे गाइज आपके लव्ड वंस हैं हेवन में जो वो आपको आशीर्वाद सेंड कर रहे हैं। सो thanks के एंजल्स को या अपने लव्ड वंस को कि यस वो आपको ब्लेसिंग सेंड कर रहे हैं या आपके साथ दे रहे हैं इस टाइम पे। सो आपको हेवन से कुछ ना कुछ, स्वर्ग से कुछ ना कुछ मैसेजेस दिए जा सकते हैं थ्रू द लाइक होता ना पंछी का फर। ओके सो यहाँ पे thank you heaven for sending me reminders of your presence. So thanks के एंजल्स को, डिवाइन को, हेवन को कि वो आपको प्रेजेंस अपनी शो करवा रहे हैं।
And yes, inner voice guys, आपको अपने अंतर मन की आवाज़ सुनने की ज़रूरत है कि कौन आपकी लाइफ में आ रहा है और किसको आप चाहते हो आना, है ना, लेके आना। सो, अगर आप एक्स के बारे में सोचे जाओगे तो वो मैनिफेस्ट हो जाएगा और एक्स ही आएगा आपकी लाइफ में। So that's why, okay. So यहाँ पे लास्ट है गाइज, ओ माय गॉड, मैं आपको सच्ची बताऊं गाइज, ये चार कार्ड फर्स्ट पाइल में आए हैं, आप देख सकते हो डिवाइन मदर की एनर्जीज वहाँ पे भी आई हैं। सो, यहाँ पे हेल्थी चॉइसेस, अपनी हेल्थी चॉइसेस गाइज लो, ठीक है। वेट गेन हो रहा है तो ऑफकोर्स हेल्थी डाइट लेना स्टार्ट करो, योगा स्टार्ट करो, एक्सरसाइज स्टार्ट करो। So thank you angels for guiding me to make healthy, to make healthy decisions. अपने हेल्थी डिसीजंस के, को लेने के लिए गाइड करेंगे आपको एंजल्स, ऑफ कोर्स उनको आप थैंक्स कहिए। एंड डिवाइन मदर आपकी हेल्प कर रही हैं कि हाँ आपको कितना लव मिल रहा है तो ऑफ कोर्स आपको जितना डिज़र्व करोगे उतना आपको मिलेगा। सो आपको उसको रिवर्स भी करना है, आपको उसको, अ, गिव देना भी है, ठीक है। सो ऑफ कोर्स इसके ऊपर भी आप ध्यान रखिएगा। सो लेन देन यहाँ पे बहुत अच्छे से करना है, जितना जो डिज़र्व करता है। अगर आप ज़्यादा डिज़र्व करते हो ऑफ कोर्स आपके पास ज़्यादा आएगा, ठीक है। सो ये सब चीज़ें यहाँ पे आपको कहा जा रहा है। एंड बैलेंस में करना सीखो ये सब चीज़ें भी, ज़्यादा कम तो करना ही नहीं है, बट हाँ बैलेंस क्रिएट करना सीखो, ओके। एनीवेज गाइस, यहाँ पे आपके लिए देख लेती हूँ मैं कि हाँ आपके लिए कब तक ये पर्सन आ सकते हैं आपकी लाइफ में, कितना टाइम और लग सकता है इस पर्सन को आपकी लाइफ में आने के लिए। मैजिशियन कार्ड है, जब आप मैनिफेस्ट करो तभी आ जाएंगे गाइज ये पर्सन, मुझे यही दिख रहा है। जब आप चाहोगे ना तभी ये पर्सन आ जाने वाले हैं। अगर आप अभी चाहोगे ना विद इन वन आवर ही ये पर्सन आपको मैसेज, कॉल या फिर आपको आपके घर के सामने या ऐसे कुछ एनर्जीज आपके आसपास आ जाएंगे ये, ओके। एंड बहुत पॉजिटिव कार्ड्स आए हैं guys, magician, strength, two of cups. So yes, आपको कहा जा रहा है ये विद इन टू मंथ्स, वन मंथ, टू मंथ या फिर नाइन मंथ के अंदर अंदर आ जाएंगे, या फिर वन डे, टू डे और नाइन डेज, या वन वीक, टू वीक्स और nine weeks. So months, weeks और डेज या आवर्स, ओके, आवर्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है, वन आवर, टू आवर या फिर नाइन आवर, ओके। सो या eleven hour, sorry eleven guys, okay, eleven month में भी आ सकते हैं ये। एंड ऑल्सो यहाँ पे आपको मैं ये भी बोलना चाहती हूँ कि ये बहुत स्ट्रेंथफुल पर्सन होने वाले हैं, आपकी स्ट्रेंथ इंक्रीज होगी इस पर्सन के आने के बाद ही, ओके।
बहुत ज़्यादा love होने वाला है गाइज आप दोनों के अंदर, प्यार भरा मतलब रिश्ता यहाँ पे बनने वाला है। बहुत ओवरफ्लो love आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे। ओके, बॉटम ऑफ डेक यहाँ पे है six of swords. So yes definitely आपकी लाइफ में ये जो भी पर्सन आने वाले हैं, ओके, ये मूव ऑन आपको आपने किया है या इस पर्सन ने ही किया है इस रिश्ते से, यानी ये पर्सन विद इन या तो अभी जो जुलाई जून मंथ है उसी में आए हैं ये पर्सन, या नेक्स्ट ईयर जनवरी और फरवरी में आएंगे, या फिर अभी जो नवंबर आएगा उस टाइम ये पर्सन आ जाएंगे, या फिर इसी आवर्स में इस टाइम को यूज़ देख लो, ठीक है। सो एनीवेज गाइस, अगर आपको रीडिंग पसंद आई हो so like this reading, subscribe to this channel, bell icon को दबा देना, ऑल पे सेट कर देना। पर्सनल रीडिंग के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टाइम स्टैम्प्स के जस्ट ऊपर, या फिर आप लोग अबाउट सेक्शन से भी देख सकते हो। अभी के लिए इतना ही गाइस, हर हर महादेव, राधे राधे, बाय।